नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आपने देखना शुरू किया है Live Cities. मेरे साथ न्यूज रूम में अखिल भारतीय पान महासंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष इंजीनियर IP Gupta जी हैं। गुप्ता जी, आप पिछले दिनों मेरे पास आए थे, नीतीश कुमार से बहुत नाराज थे, सुप्रीम कोर्ट के फैसले से आहत थे, अब BPSC से नाराज हो गए, बिहार लोक सेवा आयोग से, तो ये नाराजगी बढ़ती ही जा रही है।
जी। हम्म।
ऐसा क्या हो रहा है कि लगातार आपका समाज जो तांती ततवा है वह शिकार ही होता जा रहा है?
हम्म। जी जी।
हा? और आप कह रहे हैं, पहले आपने कहा था कि देखिए हम रथ यात्रा निकालेंगे, अब आप BPSC के सामने पान Satyagrah की बात करें, क्या ऐसा हो गया?
ये एक्चुअली जब नीतीश सरकार जी ने नोटिफिकेशन दोबारा चालू जारी कर दिया है बारह तारीख को, बारह जब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के आलोक में जब पान को उन्होंने कहा कि वो हाँ, बिहार सरकार के नोटिफिकेशन को जब रद्द किया तो एक नया नोटिफिकेशन बिहार से, हाँ, बिहार बिहार सरकार ने बारह आठ को नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जिसमें जो हमें तांती ततवा को क्रमांक तैंतीस पे दोबारा ला दिया, ईबीसी में ला दिया, हाँ, दलित में हटा दिया।
किस चीज का नोटिफिकेशन है? जी। ईबीसी में, जी, जो 2015 में जो नोटिफिकेशन हुआ था, जी। जी। जी, ईबीसी में दलित से हटा दिया, जी।
लेकिन इसके पहले आपको याद होगा कि मैंने आपके पहले इंटरव्यू में कहा था कि BPSC ने अपने एक तुगलकी फरमान जारी किया है।
जी। हम्म।
और देखिए चौदह आठ दो हज़ार चौबीस को एक चिट्ठी निकालता है और वो हाँ वो कहता है कि सिविल अपील नंबर अठारह हज़ार आठ सौ दो सत्रह के आलोक में और बिहार सरकार के प्रकाशित गजट बारह आठ दो चौबीस के तांती ततवा कंदित पिछड़े जाली में डाला गया, पुनर्स्थापित किया गया तैंतीस पे।
बिल्कुल। हम्म। हम्म, दो हजार सत्रह। हम्म। बिल्कुल, हाँ। जी।
उस आलोक में वो कहता है कि जो भी बच्चे पान में अनुसूचित जाति के कोटि में ऑनलाइन अप्लाई किए थे, हाँ, ऑन, नहीं, ऑनलाइन अप्लाई किए थे पान के सर्टिफिकेट के साथ में परीक्षा उनतीसवीं संयुक्त मुख्य लिखित प्रतियोगिता परीक्षा तथा हाँ तथा तथा उनतीसवीं बत्तीसवीं बिहार न्यायिक प्रशासन बिहार हाँ बिहार बिहार न्यायिक सेवा मुख्य लिखित प्रतियोगिता, उन्होंने कहा कि आपका रिजल्ट जो है, आप एक डिक्लेरेशन फॉर्म उन्होंने अपलोड किया है, कहा उसको भरिए और आप कहिए कि आप अनुसूचित जाति में आपने भरा था कोटि नंबर दो पे, अब तांती ततवा हो गए हैं, आप अनुसूचित जाति में आ गए हैं, एक डिक्लेरेशन फॉर्म दीजिए।
हम्म। हम्म, तांती ततवा, हाँ। जी, हम्म। जी। बिल्कुल, हाँ हाँ हाँ, ठीक है, मेंस का, हाँ। जी। हम्म। जी। अच्छा, जुडिशियल सर्विसेज में, न्यायिक सेवा मुख्य परीक्षा, जी। हम्म। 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 नहीं तो जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि तांती ततवा है ही नहीं शेड्यूल कास्ट में, तो फिर BPSC क्या करता है? BPSC ने कहा कि आप बाहर निकलिए, आप आइए ईबीसी में।
अच्छा, एक बात बताइए, बिहार सरकार का एक लेटर है सामान्य प्रशासन विभाग का, उन्होंने उसने क्लियर कट सारे विभागाध्यक्षों को, विभाग को, सारे चयनित जितने भी आयोग हैं, लोक सेवा आयोग, एसएससी, जितने भी हैं जो नियुक्ति करता है, उसमें क्लियर लिखा है कि प्रोन्नति, नामांकन और नियुक्ति में जारी प्रक्रिया के अधीन जब जब प्रक्रिया मतलब आवेदन देने की तिथि से नियुक्ति तक आप कोटि में बदलाव नहीं कर सकते।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो फिर ये ये 2012 का है 2012 का है और जो अभी तक लागू है।
ये कब का पत्र है? 2012 का पत्र है। जी। हम्म।
अभी आपको बता दें ये नहीं कर सकता ना, आप कोटि बदल सकते हैं, आप चयनित कर लीजिए।
हम्म। जी।
मान लीजिए कि लाखों बच्चे हैं जो दो हज़ार दो हज़ार पंद्रह के बाद एससी अनुसूचित जाति में आए, फॉर्म को भरा, कोई बिहार सरकार में नौकरियां लेने के करीब में है, कोई परीक्षा लिखने वाला है, किसी का मेरिट बन गया है।
जी। हम्म। नहीं, वो तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा ना कि जी।
नहीं, सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है कि जो सेवा ले लिया है ना, हम बाद में उसको एडजस्ट कीजिए।
हाँ। हाँ, उनको ईबीसी में आप ले जाइए। जी। हम्म।
लेकिन बिहार सरकार का एक पत्र है जो आप कहीं भी जाइए, किसी भी नियुक्ति में, चाहे नामांकन हो, प्रोन्नति हो या नियुक्ति हो या प्रमो,
हम्म। जी। हम्म। मतलब आपका कहना यह है कि जब आवेदन मांगे गए थे तब आपका आरक्षण बहाल था और उसी तहत जो अभ्यर्थी हैं, जो एप्लीकेंट हैं, उन्होंने अप्लाई किया, परीक्षाएं दी, और आपका कहना है कि बीच में बदला नहीं जा सकता है।
बिल्कुल। बिल्कुल हाँ। बिल्कुल नहीं बदला। कहीं आप भारत के किसी भी कोने में किसी भी नियुक्तिकर्ता ये नहीं बदल सकता है, ये सरकारी नियम।
जी। जी। हम्म।
अभी जैसे मान लीजिए कि आपको हम बताएं कि 2015 में मार्च में बिहार लेखा परीक्षा सेवा आयोजित आयोजित किया बिहार सरकार ने।
हम्म। जी।
मेरा खुद का भतीजा उसमें पास हुआ, एबीसी में एग्जामिनेशन दिया और वो पास हुआ।
हम्म। हम्म।
लेकिन हाँ, एबीसी में उसका रिजल्ट आ गया, लेकिन जब वो एससी बन गया, हम आ गए अनुसूचित जाति में, तो उसका कोटि को बदला नहीं।
ईबीसी में। हम्म। जी। हम्म। जी।
उसके बाद आज भी वो एबीसी में
अच्छा, वो तब बदला नहीं।
नहीं बदला, आज भी नहीं बदला।
जी।
मुझे याद,
इसीलिए आप कह रहे हैं कि फिर से बदल नहीं सकते हैं जब तक जो प्रक्रियाधीन है।
आप नहीं बदल सकते, जो प्रक्रिया दिन में बदलाव नहीं कर सकते, ऐसा किसी भी नियुक्ति में ये नियम नहीं है जो ये कर रही है लोक सेवा आयोग।
हम्म। हम्म। तो आप हाईकोर्ट का दरवाजा क्यों नहीं खटखटा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा क्यों नहीं खटखटा रहे हैं, जो आप सीधे कह रहे हैं कि हम सीधा Satyagrah करेंगे?
देखिए हाई कोर्ट में नहीं, देखिए हाई कोर्ट में
नीतीश कुमार आपकी बात सुन नहीं रहे हैं। नीतीश कुमार ने मुलाकात की आप लोगों से?
ने किया है, लेकिन कब किया?
अच्छा,
उन्होंने जब नोटिफिकेशन जारी कर दिया तांती ततवा का दोबारा, उसके बाद किया। एक फुसलाने वाला काम।
पहले तो आप पहले तो आप इसी बात से नाराज थे कि मिल नहीं रहे, अब तो मिल तो लिया गया।
भाई मिले कब?
हाँ।
जब आपने दोबारा गजट प्रकाशित कर दिया तब मिले। ये तो फुसलाने वाली बात है।
जी। हाँ।
आपने हाई कोर्ट की बात कही है, मैं इस BPSC के खिलाफ में और इस तरह के सारे प्रक्रिया के खिलाफ मैं हाई कोर्ट में जा रहा हूं।
हम्म। हम्म। जी।
मैंने रिट पिटीशन फाइल कर दिया है, लेकिन आपको पता है कि वो समय लेता है कोर्ट।
कर दिया। हम्म। हम्म, बिल्कुल।
दूसरा है कि या आप अगर चिट्ठी देखें आयोग का, तो ये सोलह आठ से लेकर पच्चीस आठ तक कहा है कि आप अपना डिक्लेरेशन फॉर्म दे दें, ये तो अपनी प्रक्रिया जारी कर देगा आयोग।
हम्म। जी। हम्म, बिल्कुल।
इसलिए हमने पहले मैं कहा था पच्चीस तारीख को BPSC के
तो आप तो हाईकोर्ट में मेंशन कर सकते हैं ना कि देखिए जी जी।
किया है, किया है, लेकिन तब तक हम अपना विरोध तो जता सकते हैं ना, हमें लोकतंत्र में हमें अधिकार तो है, हम सरकार के नॉलेज में भी तो लाए, खाली BPSC की बात नहीं है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी। बिल्कुल।
ये बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा है, एसएससी है, रेलवेज है, दरोगा भर्ती, बहुत सारी चीजें हो रही हैं ना, टीआरई है, शिक्षक वाले में, वही मैं कर हाँ बिल्कुल हर हर तरह के परीक्षाओं में हमारे जाति के लोग हैं।
हम्म। जी। जो सिपाही भर्ती परीक्षा भी चल रही है उसमें भी तो आर्थिक की जाति के लोग होंगे,
और
तो वहां बदलाव नहीं किया गया, केवल BPSC ने बदलाव कर दिया।
BPSC ने नोटिस जारी कर दिया इस तरह, और बाकी जो बदलाव नहीं किया अभी तक, बाकी हर जगह चीजें हो रही है, लेकिन क्या पता वहां भी हो जाए।
जी। हाँ। जी। हम्म।
अभी देखिए बहुत सारे बच्चे नेवी में, एयरफोर्स में कहाँ कहाँ ज्वाइन कर रहे हैं, कुछ साइंटिस्ट बन, उन लोगों को भी डर लग रहा है कि होगा क्या होगा।
हम्म। जी। बिल्कुल।
मैं फ़ोन रिसीव करते करते परेशान हूँ, इसलिए मैंने कहा था कि 25 तारीख को इनकम टैक्स चौराहा से लेकर BPSC के ऑफिस तक जाएंगे और शांतिपूर्ण Satyagrah करेंगे।
अच्छा। Satyagrah करेंगे।
लेकिन 25 तारीख को संडे है, 26 को भी छुट्टी है, इसलिए इसमें तिथि को मैं बदलाव कर रहा हूँ कि 27 तारीख को 11 बजे हम लोग इनकम टैक्स चौराहा पे जमा होंगे और एक शांतिपूर्ण पान Satyagrah BPSC ऑफिस तक जाएगा और हम मुख्य द्वार के BPSC मुख्य द्वार पे एक शांतिपूर्ण मौन Satyagrah करेंगे कि भाई ये मन वहाँ पे पान Satyagrah, मौन नहीं, पान Satyagrah करेंगे।
हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। मौन Satyagrah करेंगे। जी। हम्म।
उनसे कहेंगे कि भाई ये हमारे बच्चों के मौलिक अधिकार का हनन है और बिहार सरकार के खुद के डिसीजन का ये खिलाफ है, इसलिए आप हमारे बच्चों को 15 जुलाई 2015 जब हम लोग पान हुए और ये 12 अगस्त के बीच में जो हमारा सर्टिफिकेट बना है उस पे जो, जो प्रक्रियाधीन है आप उसको बीच में आप नहीं बदल सकते।
हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म। जी। तो चलिए ठीक है, BPSC के खिलाफ आप पांच Satyagrah करेंगे, आप हाईकोर्ट भी गए।
हम्म।
नीतीश कुमार ने जो बातें की उससे कुछ उम्मीद जगी कि बस बातें ही हो रही?
देखिए नीतीश कुमार जी को अगर ये करना होता, नहीं मैं नहीं मिला, हमारे लोग मिले, मैं तो मैं गया नहीं था मिलने के लिए, अगर मुझे बुलाते तो भी मैं नहीं जाता, नहीं जाते मिलने।
आप मिले थे और भी तो जी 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 जी। नहीं जाते? क्यों? आप तो चाह रहे थे कि नीतीश कुमार मिले।
नहीं, हमारे लोग, हम चाह रहे थे कि उनके समाज, उनके जदयू में जो लोग थे, जो उनके संस्थापक सदस्य थे समता पार्टी के, ये डिसीजन लेने से पहले या जो निर्णय आया उस बैठ के कम से उनको सम्मान देते, बात करते कि आपके समाज के साथ ये सारी चीज़ें हुई, हमारे पुराने साथी रहे हैं, हमारी मजबूरी या हम ये करना चाहते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
सुप्रीम कोर्ट ने थोड़े कह दिया था कि आप 3 महीने में या 2 दिन में कर दीजिए, उसमें कोई टाइम बाउंड था नहीं।
हम्म। हम्म।
लेकिन उन्होंने मिला कब?
हम्म।
जब वो जारी कर दिया चिट्ठी, उसके बाद मिले, हाँ आदेश जारी किया और उन्होंने उसके बाद मिले।
आदेश जारी कर दिया। हम्म। लेकिन एडवोकेट जनरल ने सलाह दी होगी ना कि भाई अब सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, कर भी कर
देखिए आप यहाँ भी नीतीश जी क्या किया, हमारे समाज के लोगों ने कहा कि मैं एडवोकेट जनरल को बुलाता हूँ और मैं देखता हूँ कि रिव्यू पिटीशन हो सकता है कि नहीं हो सकता है, लेकिन मुझे मालूम है कि ये बातें उनको पहले से पता था कि एजी एडवोकेट जनरल ने उनको राय मांगी गई थी और उन्होंने कहा रिव्यू पिटीशन नहीं हो सकता।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
हमारे लोग बैठे रहे वहाँ 9 बजे रात तक कि बुलाते हैं एजी को, एजी आता, एजी, एजी आए नहीं, फिर लौट के चले आए, उसके बाद कोई बातें नहीं हुई।
अच्छा। हम्म। हम्म।
मुझे मा
आपने दिल्ली में, आप दिल्ली भी गए थे बीच में, आपने वहां बड़े वकीलों से बात नहीं की कि सुप्रीम कोर्ट में देखिए क्या हो सकता है, क्योंकि अभी जो बेंच है उससे बड़े बेंच में तो आप जा ही सकते हैं ना।
नहीं, देखिए रिव्यू पिटीशन के बाद आप बड़े बेंच में जाते हैं। पहले जो रिव्यू पिटीशन मैंने उस दिन आपको बताया था कि 6 ऐसे पॉइंट है जहां सुप्रीम कोर्ट ने अनदेखा किया है।
जी। जी। हम्म।
सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट एक तरफा है, उसने अनदेखा किया।
हम्म।
तो उस पॉइंट को लेकर हम लोग रिव्यू पिटीशन में गए हैं और अगर रिव्यू पिटीशन ओपन होता है, एक्सेप्ट होता है, तब फिर लार्जर बेंच की तरफ हम लोग मूव करने की कोशिश करेंगे।
हम्म। जी। चलिए, तो देखिए पान Satyagrah होगा 27 तारीख को BPSC के सामने और करें शांतिपूर्ण होगा, क्योंकि इन्हें प्रशासन से अनुमति लेनी होगी उधर बढ़ने के लिए।
जी जी बिल्कुल,
प्रशासन आपको अनुमति देता है कि नहीं देता है, यह भी देखने की बात होगी, क्योंकि आरक्षण को लेकर कई तरीके की लड़ाइयां चल रही है। आपने देखा ही कल भारत बंद का आयोजन किया गया था, आरक्षण के भीतर आरक्षण, यह भी एक नई बहस है।
जी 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 हम्म जी जी
चिराग पासवान और जीतन राम मांझी आपस में लड़ रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
चिराग पासवान कह रहे हैं नहीं बिल्कुल गलत बात है, आरक्षण के भीतर आरक्षण नहीं, और जीतन राम मांझी कह रहे हैं कि जो वंचित हैं उन्हें अधिक आरक्षण मिलना चाहिए।
जी मेरा यही कहना है कि सुप्रीम कोर्ट एक डिसीजन आरक्षण के बीच आरक्षण दिया है, दिया है ना, सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया, उसके विरोध में भी वो लोग गए।
जी। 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 हम्म।
मैं कह रहा हूं कि मैं उसके विरोध में, मैं तो क्वेश्चन ही नहीं उठाया।
जी।
मैं कह रहा हूं कि जो सरकार ने डिसीजन लिया है, डिसीजन के आलोक में जो आयोग डिसीजन ले रहा है, जो तुगलकी फरमान है उनका, जो कानून के खिलाफ है, उसके विरोध में हाँ हमारे हाँ हमारे बच्चे लाखों डिप्रेशन के शिकार हो गए, रात में सोते नहीं है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। आपके समाज के दृष्टिकोण से तो तुगलकी फरमान। जी। हम्म।
ये लड़ाई उनके लिए है, इसलिए हम पान Satyagrah करेंगे भाई कि आप ये गलत कदम उठा उठाइए, हमारी बात को समझिए और चीज़ों को देखिए।
जी। जी।
हमारे उस ये जो पान बिहार सरकार के पुराने नोटिफिकेशन 2015 वाला और 2024 के बीच का जो नोटिफिकेशन, उसमें हमारी क्या गलती है?
हम्म हम्म। चलिए, तो देखिए पान Satyagrah करेंगे 27 तारीख को क्या होता है, इस बीच BPSC कोई सुधार का फैसला करता है या फिर जो और भर्तियां हो रही है उनमें भी क्या बदलाव होता है, यह भी देखने की बात होगी। आप Live Cities के साथ बने रहिए, आपकी बातों को हम उठाते रहते हैं। तो अब तक यदि आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को आप Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।